नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। खास इसलिए कर रहा हूँ कि उत्तर प्रदेश की राजनीति से जुड़ा है और बिहार से भी, क्योंकि उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव की तैयारी चल रही है और ऐसे में बिहार के मुजफ्फरपुर के एक सामाजिक कार्यकर्ता जन्नत हाशमी ने यूपी के मुख्यमंत्री YogiAdityanath के खिलाफ Gorakhpur विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। Tamanna Hashmi ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री YogiAdityanath को चुनौती दी है और कहा है कि Gorakhpur शहरी विधानसभा क्षेत्र से वो चुनाव लड़ेंगे, जहां से YogiAdityanath चुनाव लड़ने वाले हैं। आपको पहले भी हमने बताया था कि बीजेपी कोशिश कर रही है कि YogiAdityanath को अयोध्या से चुनाव लड़ाया जाए। पहले मथुरा से चुनाव लड़ाए जाने की भी बात चल रही थी, लेकिन अब वो Gorakhpur से ही चुनाव लड़ेंगे। Gorakhpur से ही वो लगातार सांसद चुने जाते रहे हैं और उसी Gorakhpur शहरी क्षेत्र को उन्होंने चुना है अपने विधानसभा चुनाव के क्षेत्र के रूप में। तो बिहार के सामाजिक कार्यकर्ता ने उन्हें चुनौती दी है। उत्तर प्रदेश की विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी की ओर से पहली लिस्ट जारी हो गई है। शनिवार को पार्टी की ओर से 113 सीटों के लिए अपने प्रत्याशियों की घोषणा की गई है। इसमें पहले चरण के सभी 58 सीटों के लिए उम्मीदवारों के नामों की घोषणा हो चुकी है। साथ ही दूसरे चरण के प्रत्याशियों का भी ऐलान किया गया है। बीजेपी ने मुख्यमंत्री YogiAdityanath को Gorakhpur शहर निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ाने का मन बनाया है। बिहार के सामाजिक कार्यकर्ता हैं Tamanna Hashmi, मुजफ्फरपुर के रहने वाले हैं और ये बिहार में भी चुनाव लड़ते रहे हैं, भले इनको सफलता कभी नहीं मिली हो। तो बिहार में तो ये चुनाव कभी जीत नहीं पाए, लेकिन YogiAdityanath को हराने का सपना जरूर देख रहे हैं। और ये पब्लिसिटी स्टंट भी हो सकता है, क्योंकि वो जिस तरह से बयान दे रहे हैं कि योगी एक वर्ग को लगातार टारगेट करते हैं, उसे डराने का प्रयास करते हैं, इसलिए वो चाहे जहां से भी चुनाव लड़ेंगे, हम उनके खिलाफ चुनाव लड़ेंगे और उनको हराएंगे भी। तो चुनाव लड़ना की आज़ादी तो सबको है, कोई कहीं से चुनाव लड़ सकता है, लेकिन योगी जैसे कद्दावर नेता को चुनौती देना आसान काम नहीं है, क्योंकि उत्तर प्रदेश की राजनीति में योगी ने कई नए रिकॉर्ड कायम किए हैं। योगी 36 साल के बाद पहले ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो लगातार 5 साल मुख्यमंत्री रहे, यानी 5 साल के कार्यकाल को पूरा किया है और दोबारा बीजेपी को सत्ता में लाने जा रहे हैं। सर्वे की माने, खबरिया चैनलों का जो सर्वे आ रहा है उसके अनुसार बीजेपी की सरकार दोबारा उत्तर प्रदेश में बन रही है और YogiAdityanath दोबारा मुख्यमंत्री बनेंगे, ये तो और बड़ी बात है। तो ऐसे धाकड़ नेता को चुनाव हराने की चुनौती देना थोड़ा हास्यास्पद भी लगता है, लेकिन खबर है, इसको शेयर करिए, लोग देखें कि किस तरह से राजनीति होती है और किस तरह से पब्लिसिटी स्टंट के तौर पर बड़े लोगों का नाम लोग इस्तेमाल करते हैं।